Steps of planning process का एक क्विक रिवीजन होने वाला है। तो point number one, setting an objective. पहले आप एक ऑब्जेक्टिव सेट करेंगे, हमारे अपने जो ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक ऑब्जेक्टिव सेट किया जाएगा। सबसे पहले पहले आप अपना ऑब्जेक्टिव सेट करेंगे, हमें किस चीज़ पे वर्क करना है, हमें क्या ऑब्जेक्टिव, हमारे क्या गोल्स होने वाले हैं, फिर उससे रिलेटेड हम आगे प्लानिंग्स करेंगे। Point number two, developing of premises. हमने एक ऑब्जेक्टिव सेट किया है, उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हम कौन कौन से अजम्पशंस कर सकते हैं, हमें फ्यूचर में किस किस सिचुएशन से गुजरना पड़ सकता है, तो वो सारे अजम्पशंस कर हम करते हैं, उसे हम प्रीमाइसेस बोलते हैं। Point number three, identifying alternative course of action. अब हमने प्रीमाइसेस सेट कर ली, हमारे जो ऑब्जेक्टिव है वो किस किस टाइप से हम कौन कौन से वे से उसे अचीव कर सकते हैं, कितने सारे ऐसे रास्ते हैं जिससे हम हमारे ऑब्जेक्टिव जो है उसे हम अचीव कर सकते हैं, तो उन सारे अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शंस को हम देखेंगे। Point number four, evaluating alternative course of action. अब जो जो अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शंस हमने आइडेंटिफाई किए हैं कि हम इस इस टाइप से या इस इस वे से हमारे जो आइडेंटि जो गोल्स हैं उन्हें हम अचीव कर सकते हैं, तो हम उन सारे जो भी अल्टरनेटिव्स हैं उन्हें एनालाइज करेंगे कि कौन सा सबसे बेस्ट हमारे लिए रहेगा। सारे एनालाइज करने के बाद, सारे कोर्स ऑफ एक्शंस को जो भी हमारे पास अवेलेबल है उन्हें एनालाइज करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है number five, selecting and best alternative. अब सारे अल्टरनेटिव्स को एनालाइज करने के बाद हम एक बेस्ट अल्टरनेटिव हमारे लिए सेलेक्ट करेंगे जो हमारे लिए बेस्ट वर्क करेगा, बेस्ट कॉस्ट इफेक्टिव, हमारे लिए जल्दी हमारे गोल्स को अचीव करने के लिए और बेस्ट वे में हमें गोल अचीव करने के लिए जो हेल्प करने वाला है, ऐसा एक बेस्ट अल्टरनेटिव हम चूज करेंगे। Point number six, implementation of plan. अभी तक हमारे जो भी गोल्स हैं वो तब तक हमें अचीव नहीं होंगे तब तक हम जब तक हम जो भी हमारे प्लान है हम उसे इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। तो अब बारी आती है हमारे प्लान्स को इंप्लीमेंट करने की, उन्हें अप्लाई करने की, उन पर वर्क करने की। Point number seven, follow up action. अब फॉलो अप एक्शन ये लास्ट प्रोसेस होती है आपके प्लानिंग प्रोसेस की। तो इसमें आप फॉलो अप करते हैं अपने जो प्लान्स हुए, आपने जो भी प्लान रेडी किया है वो प्रॉपरली फॉलो हो रहा है या नहीं, उसके मॉनिटरिंग करते हैं एक टाइप से। आप, आप जिस भी एंड पे आपको जो भी एक्शंस लेने हैं वो प्रॉपर एक्शंस लिए जा रहे हैं या नहीं, आप अगर नहीं तो आप उन्हें फॉलो अप करके उन्हें सुधारे, वो एक्शंस लें, नहीं तो आपका जो भी ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स हैं, आपने जो गोल सेट किए हैं वो अचीव नहीं हो पाएंगे। So thank you for the day, love you all, bye.